स्टूडेंट, आज हम लोग कक्षा आठ की बुक वसंत भाग तीन के चौथे पाठ को पढ़ेंगे, जिसका नाम है दीवानों की हस्ती।
class-8 के पाठ चार का आज हम अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है दीवानों की हस्ती। इसमें कवि ने, कवि भगवती चरण वर्मा जी उस समय की बात करते हैं जब हमारे भारत देश पर दूसरों का अधिकार था, अंग्रेज़ों का अधिकार था। वह अपने अधिकारों के प्रति किस तरह से प्रेरित हो। तो हम पढ़ना शुरू करते हैं। हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। कवि भगवती चरण वर्मा जी कहते हैं कि हम दीवानों की क्या हस्ती, मतलब कि जो भारत के स्वतंत्रता सेनानी थे, जिन्होंने भारत को आज़ाद कराने में अपनी अहम भूमिका निभाई थी, वह कहते हैं कि हम दीवाने हैं, हमारा कोई अस्तित्व नहीं है, हमारी कोई हस्ती नहीं है, हम जिधर चाहते हैं उधर ही चले जाते हैं, हमारा पूरा देश हमारा है, हम उसके हैं, हमें कोई अपना और पराया नज़र नहीं आता है। तो वही कहते हैं कि हम दीवानों की क्या हस्ती, हमारा कोई अस्तित्व नहीं है, है आज यहाँ कल वहाँ चले, मतलब कि हम कोई हमारा घर नहीं है, कोई हमारा गांव नहीं है, या पूरा देश हमारा घर है, हमारा गांव है, हम जहाँ चाहते हैं वहाँ जा सकते हैं। आज यहाँ है तो कल कहीं और चले जाएंगे, हम कहीं और नज़र आएंगे। मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले, मतलब जब हम दीवाने, हम स्वतंत्रता के सेनानी जहाँ भी जाते हैं, हमारे साथ हमारा मौज, हमारी मस्ती सब साथ ही जाता है। हम एक साथ एकजुट होकर के जहाँ जाते हैं वहाँ पहुँच जाते हैं। हम धूल उड़ाते जहाँ चले, जहाँ भी हम जाते हैं हमारे आने के, हमारे साहस की धूल वहाँ पर उड़ने लगती है, हमारी वीरता, हमारी धैर्यता वहाँ नज़र आती है। आए बनकर उल्लास अभी, आंसू बनकर बह चले अभी। आगे कवि कहते हैं कि आए बनकर उल्लास अभी, जब हम जहाँ पहुँचते हैं तो वहाँ लोगों में या वातावरण में खुशियाँ आ जाती है, उत्साह आ जाता है, लेकिन आंसू बनकर बह चले अभी। लेकिन जब तक हम भारत को स्वतंत्र नहीं करवा लेते हैं, जहाँ भी जाते हैं वहाँ खुशियाँ आती हैं, उल्लास आता है, लेकिन जब इन वीरों की मृत्यु हो जाती है, वे वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं, उस समय आँसू बनकर बह चले अभी। लोगों की आँखों में या लोगों के द्वारा आँसू ही नज़र आता है हमारे लिए। हम आँसू के रूप में उनकी आँखों में नज़र आते हैं और इस संसार से हम हमेशा के लिए चले जाते हैं। सब कहते ही रह गए, अरे तुम कैसे आए, कहाँ चले। मतलब जब हम भारत को आज़ाद करा रहे थे उस समय किस तरह से हमने अपने अस्तित्व का ध्यान न रखते हुए सिर्फ अपने देश के बारे में सोचा और उसके लिए अपने जान को कुर्बान कर दिया, गंवा दिया। तो उस समय लोग यही कहते कि अरे वो कहाँ चले गए, तुम आए, तुम कैसे आए, कहाँ गए, किस तरह से तुम इस संसार में आए और हमको आज़ाद करा दिया, हमें परतंत्रता की जंजीर से मुक्त करा दिया और खुद कहाँ चले गए हमको पता नहीं चला। यही लोगों के द्वारा हमारे लिए कहा जाता है, बोला जाता है। किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले। कहते हैं कि हम कहाँ जा रहे हैं, किधर जा रहे हैं, यह मत पूछिए, लेकिन चलना है बस इसलिए चले। हमें यह नहीं पता है हमको कहाँ जाना है, किस लिए जाना है, यह हमको नहीं पता है, ना कोई हमसे पूछे, लेकिन हमको सिर्फ इतना पता है हमारा लक्ष्य क्या है, हमारा ध्येय क्या है, वह सिर्फ हमको पता है। चलना है, सिर्फ हम चलना जानते हैं और बस चल इसलिए चले, इसलिए हम चल दिए। अब उस रास्ते से हम कहाँ पहुँच रहे हैं, हमारा उद्देश्य क्या है, ये हमको नहीं पता है। सिर्फ हमको चलना ही हमारा प्रमुख लक्ष्य नज़र आता है, इसलिए हम चले जा रहे हैं। जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। जब तक संसार में रहें तब तक उसके लिए हम कार्यरत रहें, हमेशा अपना इसमें योगदान दिया, अपनी जान को भी गंवा दिया। तो जग से उसका कुछ लिए चले। जग से जब हम जाने लगे, इस संसार से जब हम जाने लगे तो अपने साथ उस संसार में किया गया अपना कार्य ही अपने साथ ले गए। हमने क्या किया अपने देश के लिए, अपनी भारत भूमि के लिए, तो वही मेरे साथ गया या वही हम लोगों के साथ जाता है, उसी को लेकर के हम इस संसार से विदा हुए। जग को अपना कुछ दिए चले और अपने कार्यों के द्वारा, अपने अच्छाइयों के द्वारा इस संसार को मैंने अपना योगदान दिया, अपना कार्य किया जो हमारे देश के लिए अच्छा साबित हुआ, हम लोगों के लोगों के लिए वह स्वतंत्रता को ले आया। हम परतंत्रता की जंजीर से मुक्त हो गए, आज़ाद हो गए। यही हम जानते हैं और यही हमने किया। बाकी जितना बचा हुआ है तीन पैराग्राफ, वो हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। इस वीडियो में बस यही तीन हुआ है।